आज हम बात करेंगे नंदगांव में एक ऐसे स्थान के जो कि बहुत ही गुप्त स्थान है, बहुत ही दिव्य स्थान है, जिसके दर्शन हर किसी को नहीं होते क्योंकि लोगों को जानकारी नहीं है, भक्तों को जानकारी नहीं है, बहुत ही गुप्त स्थान है। तो आज हम बात करेंगे ऐसे स्थान के बारे में। Hello friends, welcome back to my channel once again. Radhe Radhe आप सभी को। नंदगांव तो आप सब गए होंगे, लेकिन नंदगांव में आपने नंद बाबा के महल के दर्शन किए होंगे, लेकिन क्या आप सब लोग टेर कदम गए हैं? टेर कदम जो कि नंदगांव से डेढ़ किलोमीटर दूर है और डेढ़ किलोमीटर ही दूर है आशेश्वर महादेव का मंदिर, जो कि टेर कदम से मात्र 500 मीटर दूर पे है। लेकिन आज हम बात करेंगे टेर कदम के बारे में, जो कि बहुत ही दिव्य स्थान है। नंदगांव तो आप सब लोग गए होंगे, नंदगांव में आपने नंद बाबा के महल के दर्शन भी किए होंगे, लेकिन आप में से कितने लोग टेर कदम गए हैं, आशेश्वर महादेव गए हैं? वैसे आज हम इस वीडियो में बात करेंगे टेर कदम के बारे में, आशेश्वर महादेव के बारे में। हम फिर कभी वीडियो बनाएंगे विस्तार से। हम जब नंदगांव गए थे तो हमने नंद बाबा के महल के दर्शन किए थे, पूरा नंदगांव के दर्शन किए थे। साथ के साथ हमें वहाँ पे एक पंडित जी मिले, उन्होंने हमें बताया कि आप यहाँ तक आए हैं तो टेर कदम तक आप जाइए, उसी के आगे आशेश्वर महादेव का मंदिर है, आप उधर भी जाइए, दर्शन करके आइए, बहुत ही दिव्य स्थान है। तो हमने सोचा हम नंदगांव इतनी दूर आए हैं, वृंदावन से करीब पचास किलोमीटर दूर पड़ता है नंदगांव, क्योंकि बरसाना से करीब करीब चार से पाँच किलोमीटर दूर है आपका ये नंदगांव। तो हम लोग यहाँ पे दर्शन करने आ गए, लेकिन जब हमने यहाँ पे दर्शन किए तो इतना जो हमें फील हुआ ऐसा, मतलब मैं आपको बताऊँ, अगर आप जाएंगे और भाव से दर्शन करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा श्री कृष्ण भगवान की अनुभूति आज भी आपको फील हो जाएगी इस स्थान पे। टेर कदम वो स्थान है जहाँ पे कहते हैं गोपा अष्टमी वाले दिन श्री कृष्ण भगवान ने गैया चराना शुरू की थी। और जब वो यहाँ पे गैया चराने आते थे, कहते हैं नंद बाबा के पास नौ लाख गाय थी। जब यहाँ वो गाय चराने आते थे तो जो कदम का पेड़ है जो आज भी वहाँ पे है, आप देख सकते हैं जाके उधर मौजूद है, जो पाँच हज़ार साल पुराना पेड़ है, उस पर बैठ के गैयाओं को टेरा करते थे। टेरने का मतलब बुलाया करते थे, तो सारी गाय आके वहीं पे इकट्ठी हो जाती थी, तो इसलिए इस स्थान का नाम टेर कदम पड़ा है। यहाँ पे जो आप अभी स्क्रीन में देख रहे हैं, इतनी सारी लताएं पताएं, ये जो हैं कहती हैं गोपियाँ हैं, ये कहते हैं श्री कृष्ण के वियोग में ये सब जो पेड़ का रूप ले लिया था। जैसे आप देखते हैं निधि वन में जो आप दर्शन करते हैं, कहते हैं सब गोप गोपियाँ हैं, वैसे यहाँ पे हैं। और सारे पेड़ जो हैं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, मतलब इनकी शाखाएं हैं सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। ऐसे लगता है सब एक दूसरे के गले में हाथ डाल के खड़े हैं, जो आज भी कहते हैं श्री कृष्ण भगवान का इंतजार कर रहे हैं। जब श्री कृष्ण भगवान गए थे, ये हमारी कुछ तस्वीर है जब हम टेर कदम गए थे, हमने दर्शन किए थे। अगर आप प्रॉपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। करीब करीब पाँच से छः महीने पहले हमने वीडियो अपलोड किया था। और ये है वो कदम का पेड़ जिसमें श्री कृष्ण भगवान बैठ के गैयाओं को बुलाया करते थे, आज भी वहाँ पे है। अद्भुत दिव्य पेड़ है, आप आप जाइए, आप दर्शन कर सकते हैं।
क्योंकि बहुत से लोग नंदगांव जाते हैं, वापस आ जाते हैं, इस स्थान तक नहीं पहुँच पाते। तो मुझे लगा मुझे ये वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए कि अगर आप नंदगांव तक जा रहे हैं इतनी दूर दर्शन करने, तो इतने दिव्य स्थान के दर्शन आप लोग करके ज़रूर आइए, क्योंकि कहते हैं जिस पर राधा रानी की असीम कृपा होती है वो लोग इस स्थान पर पहुँचते हैं। ऐसे वृंदावन चौरासी कोस में बहुत सारे ऐसे स्थान हैं जो कि गुप्त स्थान है, जहाँ हर कोई नहीं पहुँच पाता। भक्तों पे जब असीम कृपा बरसती राधा रानी श्री कृष्ण भगवान की, वही लोग पहुँच पाते। ये जो आप अभी देख रहे हैं, ये हमारे श्री कृष्ण भगवान और बलदाऊ के स्वरूप विराजमान है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कहते हैं श्री कृष्ण भगवान बलदाऊ दोनों ही आया करते थे अपने गैया चराने, और कदम के पेड़ पे बैठ के वो अपनी गैया को, गोपियों को टेरा करते थे, इसलिए यहाँ का नाम टेर कदम है, जो मैं आपको बता चुकी हूँ। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप टेर कदम जाएंगे तो आपको प्रसादी में खीर दी जाती है। इसके पीछे भी बहुत ही सुंदर स्टोरी है और सच्ची घटना है कि यहाँ पे जो भोग लगता है वो खीर का भोग क्यों लगता है और प्रसादी में भी भक्तों को खीर दी जाती है। ये आप देख सकते हैं फ़ोटो में, जब हम लोग वहाँ गए थे तो हमें भी प्रसादी में खीर दी थी और बहुत ही स्वाद होता है खीर में, बहुत ही अद्भुत। उसके पीछे की कहानी ये है, कहते हैं कि यहाँ पे जो टेर कदम है, यहाँ पे रूप रूप गोस्वामी की भजन स्थली भी है। और वहीं पे कुछ दूर एक सरोवर था जहाँ पे कहते हैं रूप गोस्वामी के अनुज सनातन गोस्वामी बैठ के भजन किया करते थे अपनी कुटी में। वो अपने भजन में इतना मगन रहते थे कि भिक्षा मांगने बहुत कम जा पाया करते थे, और जब वो भिक्षा मांगने नहीं जा पाते थे तो वो आ, उनका शरीर बहुत ही दुर्लभ हो गया था। तो एक दिन जब वो रूप गोस्वामी से टेर कदम में मिलने आए तो रूप गोस्वामी के मन में ऐसी इच्छा जगी कि मुझे खीर बना के अपने अनुज को खिलानी चाहिए, लेकिन उनके पास सामग्री नहीं थी। जिस टाइम वो अपने भजन में लीन थे, कहते हैं छोटी सी बालिका आई आ, सारी खीर की सामग्री लेके। जब देखा कि रूप गोस्वामी अपने भजन में लीन है तो उन्होंने खीर बना के वहाँ पे रख दी। उसके बाद जब सनातन गोस्वामी आए तो रूप गोस्वामी ने जब उन्हें खीर भेंट की तो उन्होंने बताया कि ये खीर सुंदर छोटी बालिका आई थी, उन्होंने ये खीर बनाई है। तब उन्होंने कहा कि ऐसे मन में कोई इच्छा मत जगाया करिए, क्योंकि वो स्वयं राधा रानी थी जो आई थी और खीर बना के गई है। तो ऐसी कोई भी मन में इच्छा मत जगाओ जिसके लिए राधा रानी या कृष्ण भगवान को हमारे लिए कष्ट उठाना हो। तभी से यहाँ पे ये जो है यहाँ पे प्रसाद में भोग में खीर चढ़ती है, जो भी भक्त आते हैं उनको खीर का प्रसाद दिया जाता है। ये वो स्थान है जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, जहाँ रूप गोस्वामी की जो भजन कुटी है, यहाँ बैठ के वो भजन किया करते थे। और यहाँ पे कहते हैं साल में एक बार जो विग्रह अंदर विराजमान है उनको निकाल के लाया जाता है और यहाँ पे भक्त आके उनके दर्शन करते हैं, यहाँ पे आके उन्हें विराजमान किया जाता है। यहाँ पे जो आप ये देख रहे हैं सफ़ेद कलर का जो ये बना हुआ है, ये एक्चुअल में उनकी भजन कुटी, यहाँ बैठ के भजन किया करते थे रूप गोस्वामी। और वहीं थोड़ी दूर पे जाके सरोवर था जहाँ पे सनातन गोस्वामी भजन किया करते थे। तो ये बहुत ही पवित्र स्थान है, दिव्य स्थान है। और यहाँ पे आपको मतलब आके जो फील होगा, जो आप हम लोग वृंदावन जाते हैं, हम लोग बहुत सी जगह दर्शन करने जाते हैं। आजकल वृंदावन में तो बहुत निर्माण हो गया है, लेकिन यहाँ पे आके आपको प्राचीन वृंदावन के दर्शन होंगे।
ऐसे दर्शन होंगे, आप मतलब वो अनुभव कर पाएँगे जब श्री कृष्ण भगवान अपनी गाय चराने आया करते थे तब कैसा यहाँ पे रहा होगा। वैसे ही प्राचीन आज यहाँ पे बिल्कुल वही देखने को मिलता है, बिल्कुल वैसी हरियाली, वैसा ही यहाँ पे आपको हर चीज़ देखने को मिल जाती है, वैसा का वैसा यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं लगेगा कि चेंज हुआ है। आपको आपको लगेगा आप अभी भी पाँच हज़ार साल पीछे चले गए हैं। बहुत ही पवित्र स्थान है। यहाँ पे आप जो गाय देख रहे हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे जो उनकी भजन स्थली है, उनके चारों ओर ऐसे गाय बनाई हुई है और कहते हैं इन गायों के वही नाम है जिन्हें श्री कृष्ण भगवान के जो गाय के नाम थे गुलाबी और नीली, वो कह के जब बुलाया करते तो गाय पे उनके नाम भी लिखे हुए हैं। इतना सुंदर लगता है ये स्थान देखने में, बहुत ही सुंदर। उसके आगे अगर आप जाएंगे तो वो आगे पड़ता है सरोवर, इसे कृष्ण बलदाऊ सरोवर भी कहते हैं। यहाँ दूर दूर से लोग आते हैं, यहाँ बैठ के माला जाप करते हैं, परिक्रमा करते हैं। इसकी अपनी अलग महत्वता है। दूर दूर से भक्त आते हैं, टेर कदम के दर्शन करते हैं, रूप गोस्वामी की भजन कुटी के दर्शन करते हैं, साथ साथ सरोवर की परिक्रमा भी करते हैं। क्योंकि जब हम गए थे हमने देखा था बहुत लोग आके यहाँ परिक्रमा करते हैं, राधा नाम का जाप करते हैं, जो भी नाम आप जाप करते हैं, घंटों बैठ के नाम का जाप करते हैं। और यहाँ पे इतना मतलब शांति है, यहाँ पे ज़्यादा भक्तों का भी आना जाना नहीं है क्योंकि बहुत लोगों को पता ही नहीं है। तो बहुत से लोग जो यहाँ पे आते हैं वो अपना भजन करने आते हैं और बैठ के शांत मन से यहाँ ध्यान लगाते हैं। और यहाँ पे आप जाएंगे तो इतनी शांत जगह है, आपका भी मन करेगा आप बैठ के भजन करें या नाम जप करें। बहुत ही सुंदर जगह है। और ये जो सरोवर मैंने आपको बताया कृष्ण बलदाऊ सरोवर है, टेर कदम के बिल्कुल जस्ट पीछे है। लोग परिक्रमा लगाते हैं, यहाँ उत्सव भी मनाया जाता है गोपा अष्टमी वाले दिन। यहाँ स्पेशली उत्सव मनाया जाता है क्योंकि गोपा अष्टमी वाले दिन ही कहते हैं श्री कृष्ण भगवान ने गाय चराना शुरू की थी। तो ये था एक दिव्य और पवित्र स्थान जिसके बारे में मुझे आपको बताना था। अगली बार आप नंदगांव जाएं तो यहाँ पे दर्शन करने ज़रूर जाएं। बाकी आपको मेरा ये आज का जो वीडियो है वो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप यहाँ की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। मुझे लगा कि ऐसे स्थानों के बारे में मुझे आपको बताना चाहिए क्योंकि आप लोग वृंदावन, नंदगांव, बरसाना जाते हैं, कई ऐसे स्थानों के दर्शन नहीं कर पाते जो कि बहुत गुप्त हैं, जिनके दर्शन अगर आप करेंगे आपको सच में बहुत ही अच्छा फील होगा। और ये एक ऐसा स्थान है जहाँ पे आप आएंगे तो आपको स्वयं ऐसा लगेगा श्री कृष्ण भगवान की आप अनुभूति फील कर सकते। बहुत ही दिव्य स्थान है। बाकी आपके मन में कोई सवाल हो या कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। आपसे मिलेंगे अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करते रहिए। अभी के लिए राधे राधे।